लोकसभा चुनाव से कुछ हफ्ते पहले एक चौंकाने वाले कदम में चुनाव आयुक्त Arun goyal ने इस्तीफा दिया है। उनका कार्यकाल दो हज़ार सत्ताईस तक था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया है। निर्वाचन आयोग में पहले से ही चुनाव आयुक्त का एक पद खाली था। चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे इस साल फरवरी में सेवानिवृत्त हुए थे। Arun goyal के इस्तीफे के बाद अब केवल मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ही बचे हैं। बता दें कि भारतीय निर्वाचन आयोग में चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अलावा दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। अब चुनावी व्यवस्था का पूरा जिम्मा मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के कंधों पर आ गया है। चुनावी तैयारियों के लिए कई राज्यों के दौरे पर Arun goyal मुख्य निर्वाचन आयुक्त के साथ साथ रहे। अब उन्होंने अचानक अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। केंद्रीय कानून एवं न्यायालय मंत्रालय के इस संबंध में शनिवार को जारी एक गजट अधिसूचना में कहा गया, राष्ट्रपति ने चुनाव आयुक्त Arun goyal का इस्तीफा स्वीकार कर लिया है, जो कि नौ मार्च दो हज़ार चौबीस से प्रभावी माना जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त नियुक्ति सेवा की शर्तें और कार्यकाल की अवधि की अगर बात करें तो अधिनियम दो हज़ार तेईस की धारा ग्यारह खंड एक के अनुसार मुख्य चुनाव आयुक्त या चुनाव आयुक्त किसी भी समय राष्ट्रपति को लिखित रूप में इस्तीफा सौंप कर अपना पद छोड़ सकता है। भारतीय प्रशासनिक सेवा से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति लेने से पहले Arun goyal केंद्रीय भारी उद्योग मंत्रालय में सचिव थे। उनकी नियुक्ति विवादों में रही थी और इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। Arun goyal उन्नीस सौ पचासी बैच के आई ए एस अधिकारी रहे हैं। उन्होंने अठारह नवंबर दो हज़ार बाईस को स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति ले ली थी और इसके अगले ही दिन उन्हें चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया था। शीर्ष अदालत ने मामले की सुनवाई करते हुए सरकार से पूछा था, आखिरकार किस बात की इतनी जल्दबाजी थी जो वी आर एस लेने के अगले ही दिन Arun goyal को इलेक्शन कमिश्नर पद पर नियुक्ति दे दी गई। कानून मंत्री ने शॉर्टलिस्ट किए गए नामों की सूची में से चार नाम चुने। फाइल अठारह नवंबर को विचार के लिए रखी गई और उसी दिन आगे बढ़ा दी गई। यहां तक कि प्रधानमंत्री ने भी उस दिन नाम की सिफारिश कर दी। हम कोई टकराव नहीं चाहते, लेकिन यह सब कुछ बहुत जल्दबाजी में किया गया। वह पंद्रह महीने इस पद पर रहे। सुप्रीम कोर्ट में फाइल तलब होने के अलावा उनके प्रति कोई विवाद, सरकार या फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त के साथ किसी मतभेद की कोई सुगबुगाहट नहीं सुनी गई। पिछले चार साल में अशोक लवासा के बाद ये दूसरे निर्वाचन आयुक्त हैं जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया है। हालांकि अशोक लवासा के पद पर रहते हुए मुख्य निर्वाचन आयुक्त और साथी निर्वाचन आयुक्त के साथ उनके मतभेदों के किस्से सार्वजनिक थे। अगस्त दो हज़ार बीस में लवासा ने चुनाव आयुक्त के पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्हें एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया। पिछले महीने चर्चा थी कि सरकार निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति के लिए नए कानून का प्रयोग कर सकती है, लेकिन प्रक्रिया किन्हीं कारणवश आगे नहीं बढ़ पाई। बता दें कि नए कानून में सी जे आई को निर्वाचन आयुक्तों के चयन की सिफारिश करने वाली समिति में नहीं रखा गया है। खैर, इस जानकारी में इतना ही। देश दुनिया से जुड़े तमाम खबर को देखने के लिए आप सब जुड़े रहें चैनल के साथ। धन्यवाद।